Welcome back to the Canadian fever YouTube video. आज के इस वीडियो के अंदर मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ 8 December 2022 की IELTS exam prediction. वीडियो शुरू करने से पहले ही मैं आप सभी को डिस्क्लेमर दे देता हूँ, ये जो प्रेडिक्शन है ये फाइनल प्रेडिक्शन नहीं है। फाइनल प्रेडिक्शन आएगी एग्जाम से 2 से 4 दिन पहले। सो मेक श्योर कीजिएगा आप चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा एंड बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जो कि आपको फाइनल प्रेडिक्शन आए उससे आप देखकर आपको बेनिफिट हो जाए। जो बच्चे स्किप करना चाहते हैं वो स्किप कर सकते हैं, जो इस प्रेडिक्शन के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करना चाहते हैं वो प्रिपेयर कर सकते हैं, ताकि उनको फाइनल प्रेडिक्शन में कुछ ज़्यादा प्रिपरेशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले कुछ बातें बता देना मैं बहुत ज़रूरी समझता हूँ। जैसा कि हमने देखा अगस्त और अक्टूबर के मंथ में ऐसे हमने बहुत सारे IELTS exam लीक्ड होते हुए देखे, स्पेशली गुजरात के अंदर, जो कि स्पेशली जो रीडिंग और राइटिंग टास्क थे। इनकेस 8 December 2022 को ऐसा कुछ होता है तो सबसे पहले अपडेट आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलने वाली है। तो मेक श्योर कीजिएगा चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है तो बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। अगर बेल आइकन प्रेस नहीं की हुई है तो आपको कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आने वाला है यूट्यूब की तरफ से। सेकंड बेनिफिट की बात करूं, जब आप अपने एग्जामिनर हॉल से एग्जाम देकर निकलेंगे विद इन 1 आवर के अंदर आपको हमारे चैनल के ऊपर real exam question paper plus उसके आंसर्स भी देखने को मिल जाएंगे, जिससे आप अपने आंसर मैच कर सकते हैं जो आप अपने एग्जाम में लिख कर आए हैं। प्लस कमेंट सेक्शन में बाकी स्टूडेंट्स के साथ भी डिस्कस कर सकते हैं कि आपके आंसर कितने सही हैं, क्या-क्या आपने लिखा हुआ है, इससे आपको हेल्प मिलेगी। थर्ड बेनिफिट की बात करूँ, अगेन जैसा मैंने बताया कि फाइनल प्रेडिक्शन नहीं है, फाइनल प्रेडिक्शन एग्जाम से 2 से 4 दिन पहले अपडेट की जाएगी, तो आप उसका भी हेल्प ले सकते हैं। एक और, एक और एक्स्ट्रा बेनिफिट की बात करूँ, जब अपने आप कनाडा के अंदर होंगे, जब आप अपनी जी टी IELTS की प्रिपेयर करेंगे, तब भी ये चैनल आपकी बहुत हेल्प करने वाला है। तो चलिए प्रेडिक्शन शुरू करते हैं। प्रेडिक्शन की बात करें, रीडिंग के अंदर हमें ये इस दिन हमें रीडिंग इजी टू मॉडरेट के बीच में देखने को मिलने वाली है। इजी तो सॉरी कह रहा हूँ, मॉडरेट टू हार्ड के बीच में देखने को मिलने वाली है। तो मेक श्योर कीजिएगा जितनी भी रीडिंग टफ रीडिंग्स हैं आप उन्हें प्रैक्टिस करना शुरू कर दें। जो भी प्रीवियस एग्जाम में आई हुई है प्रीवियस, उनकी प्रैक्टिस करें ताकि आपको हेल्प हो उस लेवल के एग्ज़ाम की, ताकि आप एग्जाम, एग्जाम में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। चलिए अब पैसेज वाइज की बात कर लेते हैं। तो पैसेज वाइज में हमें पैसेज 1 के अंदर हमें list of heading and which paragraph contain देखने को मिल सकते हैं। पैसेज 2 की बात करूँ, रिसर्च मैचिंग प्लस एमसीक्यू देखने को मिलने वाले हैं। पैसेज 3 की बात करूँ, yes no plus fill ups plus MCQ देखने को मिलने वाले हैं, जो कि एक कॉम्बिनेशन एक बहुत ही ज़्यादा मॉडरेट लेवल का कॉम्बिनेशन है। अगर लिसनिंग की बात करूँ, लिसनिंग मॉडरेट लेवल की रहने वाली है, ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि इस दिन हमें एमसीक्यू ज़रूर देखने को मिलेंगे, प्लस 3 वर्ड्स हमें फिलअप्स भी देखने को मिलने वाले हैं, जो कि काफ़ी बच्चों को प्रॉब्लम होती है। कई बार ऑडियो के अंदर 3 वर्ड्स बोले होते हैं बट बच्चे 2 ही वर्ड कैच कर पाते हैं या एक ही पर्टिकुलर वर्ड कैच कर पाते हैं। तो मेक श्योर कीजिएगा आप लिसनिंग भी इस टाइप की प्रैक्टिस करना शुरू कर दें। वैसे मेरे चैनल के ऊपर रियल एग्जाम लिसनिंग अपडेटेड है, 35 टोटल लिसनिंग है, तो आप वहां से जाके प्रैक्टिस कर लेते हैं। और एक प्रो टिप्स भी आपको दे देना चाहता हूँ, जितनी भी लिसनिंग है मेरे चैनल के ऊपर अपडेटेड, आप वहाँ से प्रैक्टिस तो ज़रूर कर रहे हैं, बट उनकी स्पीड आप 1.25x पर ज़रूर करके कीजिएगा, ताकि अगर एग्जाम में आपको स्पीड में लिसनिंग आती है, थोड़ी फास्ट लिसनिंग रहती है, तो आपको कोई भी इशू ना हो, क्योंकि आपके ईयर्स को, आपके माइंड को पहले से ही हैबिट बन चुकी है फास्ट लिसनिंग प्रैक्टिस करने की।
चलिए अब बात करते हैं राइटिंग टास्क वन के बारे में, ठीक है। राइटिंग टास्क वन के अंदर हमें लाइन, बार, मैप, टेबल ज़रूर प्रिपेयर करके जाना है, क्योंकि एग्जाम में इन्हीं चारों में से आने के चांसेस हैं, चाहे आप मॉर्निंग स्लॉट की बात करें चाहे आप इवनिंग स्लॉट की बात करें, ठीक है। तो मेक श्योर कीजिएगा आप इन्हीं चारों ग्राफ का अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। प्रोसेस चार्ट आने की उम्मीद इस बार बहुत कम लग रही है, बट हाँ सेफर साइड आप उसे भी प्रैक्टिस करके जाइएगा, ठीक है। बट ये जो ये लाइन और बार है, लाइन और टेबल, सॉरी लाइन और टेबल है, इसे मस्ट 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 प्रैक्टिस कीजिए कीजिएगा। और इसकी एक और टिप दे देना चाहता हूँ, हमारे Instagram पर आप अगर आप जाएंगे canadianfever पर, वहाँ आपको एक हाईलाइट देखने को मिलेगा राइटिंग का, ठीक है। उसके अंदर आपको जितने भी प्रीवियस एग्जाम इस ईयर हुए हैं 2020-21 के अंदर, उन सभी की एक हाईलाइट बना के मैंने रख दी हुई है। वहाँ से आप इजीली जाके रियल एग्जाम के राइटिंग टास्क वन प्रैक्टिस कर सकते हैं, प्लस उसके अंदर सैंपल आंसर भी दिए गए हैं। तो इतना याद रखिएगा, सैंपल आंसर खुद मत पढ़िएगा, पहले अपना खुद सॉल्व कीजिएगा, देन उसके सैंपल आंसर देखिएगा, ठीक है। इसको आपको आइडिया मिल जाएगा कि आपकी गलतियां कहाँ कहाँ हुई हैं। अगर टास्क टू की बात करूँ, इसके अंदर हमें positive negative, agree and disagree and advantage and disadvantage morning slot और इवनिंग स्लॉट में आने के चांसेस अगेन बता रहा हूँ। Agree and disagree, advantage and disadvantage जरूर प्रैक्टिस करके जाइएगा, एग्जाम में इसके आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। तो ये ओवरऑल प्रेडिक्शन थी, तो मेक श्योर कीजिएगा आप इस टाइप के क्वेश्चन पेपर प्रैक्टिस करना शुरू कर दें ताकि आपको कोई भी इशू ना आए। अब देखते हैं कि जो बच्चे अब बच चुके हैं लास्ट में, उनके लिए बुक मैं प्रेफर करना चाहूँगा, जो कि हमारी canadianfever की बुक है। कोई कंपल्सरी नहीं है कि आपको लेनी ही लेनी है। अगर आप सारे अपने जो मैं कहूँ कैम्ब्रिज आप प्रैक्टिस कर चुके हैं, देन हमारी बुक को ज़रूर प्रेफर कीजिएगा। ये एक हार्ड लेवल की है, बिगिनर बच्चे इस बुक को परचेज ना करें। इसके टू वर्जन आते हैं, एक है पेपर बैक बुक, एक है E-book, ठीक है। प्लस Cue Cards भी प्रोवाइड किए जाते हैं जो कि प्रेडिक्टेड Cue Cards होते हैं। डिस्क्रिप्शन के नीचे सभी का लिंक प्रोवाइड कर दिया गया है। पेपर बैक बुक वही लें जिनका एग्ज़ाम काफ़ी दूर है, क्योंकि बुक को आपके घर तक आने में 9 से 13 दिन लगने वाले हैं। तो आप पेपर बुक सोच समझ के ऑर्डर कीजिएगा। E-book अगर आप परचेज़ करते हैं वो इंस्टेंटली आपके ईमेल पर सेंड कर दी जाएगी। तो मेक श्योर कीजिएगा अगर आप परचेज़ कर रहे हैं ईमेल करेक्ट डालें, आप कोई भी गलत ईमेल ना डालें, क्योंकि फिर बाद में आपको इशू फेस करना पड़ेगा। तो सभी के लिंक मैंने प्रोवाइड कर दिए गए हैं डिस्क्रिप्शन के अंदर। और मैं मस्ट ट्राई करूंगा, कहूंगा आप सभी को आप Cue Card ज़रूर, हमारी जो Cue Card हम प्रोवाइड करते हैं उसे ज़रूर देखें, क्योंकि वो काफ़ी बच्चों की हेल्प करती है, ठीक है जी। बाकी मेरी तरफ से आप सभी बच्चों को बेस्ट ऑफ लक है आपके एग्ज़ाम के लिए। मैं उम्मीद करूँगा आप सभी बच्चे जल्द से जल्द अपना डिज़ायर बैंड अचीव करें और अपनी ड्रीम कंट्री मूव कर जाएं। तब तक के लिए bye bye and God bless you.